मेरा नाम नित्यानन यादाब है जिस बीबी को एक दो तीन चार बच्चे हो और उसकी एक दो तीन गलती पर पती के ओर से तलाक दे दी जाए फिर उसकी साधी ना हो और वह जिसम बेचने वाली आवरत हो जाती है ऐसी इस्तिति आ सकती है तो मुस्लिम कमेटी में तलाक क्यों जबकि हिंदू धर्म में तलाक का पर्था नहीं है मेरा गुजारी से है डाक्टर जाकीर से कि आपके जवाब पर सवाल पैदा हो सकती है अगर मुझे आप संतुष्ट पुर्वाग जवाब दे देंगे तो मैं इसी वक्त मुस्लिम धर्म कबूल कर लूँगा क्योंकि मैंने बिभिन जल्सों में गया और देखा कि हिंदू धर्म गलत है मुर्ति पूजा गलत है तो आज मुसलमान भाईयों दस हजार बिस हजार की कुर्वानी करते हैं लेकिन पंच सो रुप्या का एक बाकरा धाकार भैसा खरिद कर सारे आम में नहीं छोड़ सकते हैं और मुर्ति पूजा गलत है तो मैं आप से गुजारिस करूँगा पार बर दर्खस करूँगा कि आप मुझे सर्कूष्ट कर दिजिए मैं इसी वक्त कबूल करूँगा मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा हिदाष देना अल्ट के हाथ में मैं आपको जवाब दूँगा इन्शाला भाईसाब का सवाल है कि इसलाम मजड़ में अगर कोई औरत गलती करती है एक दो तीन चार बच्छे है एक दो तिन गलती करती है मुसल्मान उसे तलाक दे देता है फिर वो औरत जाके बाजारी औरत बन जाती है हिंदू धरब में तलाक है यह नहीं तो इसलाम धरब में तलाक क्यों है बेसिक आपका सवाल है का इसलाम मजब में तलाक क्यों है बराबर, हिंदु मजभ में नहीं है अपका बिसी सवार, बराबर भाइसब, का इसलाम मजभ में तलाक क्यो हैं, बराबर भाइसब, क्यों तलाक है, आपके इसलाब से तलाक नहीं होना चाहिए, अक्सर मजभ में तलाक नहीं है, डिवोस नहीं है, क्रिशानिटी में आप पढ गया था कर दिवोज देना गलत है लेकिन मैं ही क्यता हूंँ अनलेस आपकी बीवी किसी और के साथ गलत काम करते है फिर ही आप डिवोज दे ऐसकते हैं तो यह बाइबल में डिवोज की ऐक शर्थ में उसके लावा डिवोज नहीं दे सकते हैं writers हिंदु मदभ में बिल्कुल सही फर्माते हैं, हिंदु मदभ में डिवोस ही नहीं हैं, यह इंडिया में जो हो रहा है वो इंडियन पिनल कोड है, मैं बिल्कुल आपकी बास सहमत हूँ, इसलाम मदभ में डिवोस क्यों है, इसलाम मदभ में डिवोस है, लेकिन यह आखरी मरह पहले पर आप इसको इस्तिमाल करना चाहिए, क्योंकि निकाह एक मिसाख है, जो कुरान मजीद में लिखा है, निकाह is a मिसाख contract between मिया भीवी, और मर्द तब शादी करते हैं, निकाह एक मिसाख है, sacred covenant, एक contract है, हम मिया भीवी होंगे, अभी कितनी बार आप जब बिजनेस करत पार्टनर के साथ, अकसर बिजनेस अच्छा चल जाता है, कई बार पार्टनर आपको पसंद ने आता है, होता है कि ने, तो आप क्या करते हैं, प्यार से उसके साथ, पाठ हो जाते हैं, इसलिए जब ये contract आप मिया भीवी का करते हैं, contract करते हैं, आप contract रहेते हैं, इन्शा साल रबाद आपको पता लगता है कि हम लोग गलत होना चाहिए या शोहर घलत होना चाहिए यह बोच देबार दौनेंग अच्छे हैं वर पैडिल नहीं है अगर अगर मिया बीवी एच दौने अच्छे हैं लिकिन अग्राबर Sně नहीं मतलब रिवात अलग है, हिंदुस्तान के अलग है, बहुत से बार साथ में करेंगे तो नहीं मिलेंगा ना, इस्टन कल्चर अलग है, हम सब्वेता में मानते हैं, हम मोडेस्ट है, वो वेस्टन कंट्री में बिक्नी में घुमते हैं, आपकी बीवी बिक्नी में घुमेंगी तो आप पारेंगे उसको ना वेस्टन गंट्री में चलता है आप समझे के ने बाई साब जी समझता है लेकिन आईशी परसर तो बहुत मेरा जवाब सुरा मेरा जवाब पुरा ने हुआ तो अगर आपकी बीवी बिक्नी में घुमेंगी तो आप तो बोलेंगे बाई जाओ अपने चलता है उनकी बीवी बिक्नी में घुमती है उनको कोई फरक नहीं और हो सकता है कि दोनों में से एक अच्छा नहीं है हो सकता है दोनों अच्छे नहीं तीन जीत हो सकती है दोनों अच्छे लेकिन नहीं है या दोनों में से शोर अच्छा नहीं या बीवी अच्छी नहीं यह हो सकता है कि दोनों अच्छे ने तो ऐसे मुक्य पे कुरान मजीद में अल्ला सुभानाओं ताला ने तरीके दिखाई किस तरीके से तलाग होना चाहिए जब तलाग होता है तो तलाग के कुछ शरायत है कि पहले आपस में बीवी और शोहर बात करे किया प्रॉबलम है ऐसे ने का बीवी नमक ज़्यादा दाली खाने में आपने बला तलाग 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 अब नमक नहीं ज़्यादा पसंदो बोलो बीवी को बाए नमक कम दालो बेटके बात तो करो तो कुरान मुझीद ने लिखा है कि पहले आपस में बात होना चाहिए, आपस में बात करके अगर problem solve नहीं होता है, तो arbitrator लिखा हो, बीवी के घर के तरफ से, बीवी के तरफ से अर्बेटर लिखा हो, ya time के लिए, शोर्र के तरफ से एक कोई बड़े को लिका हो, समझधा के लिए, एक मीटिंग करो, Пराप्लम सॉल्व गरो, सम्ज़ता हो जाता है, फिर भी ने प्राप्लम सॉल्व होता है, तो फिर आप तलाग दे सकते हैं, तलाग देने का तरीक है, तलाग तलाग ने, तलाग दो, तीन महिने रुखो, तो ट्राइल पिरिड है, इद्धत का मुखा, इस दर्मियान तीन महिने में, आपने तो बड़े जोड से बोले, मैं बीवी के बिना रे सकता हूँ, दो हफते में आपको डाला टेका बाँ मालूम पड़ता है, अब बोलहरे भाई मुझे बीवी का उपिस लेकि आजाओ, अब रुजू करो, कोई प्रॉब्लम ने, तो ये ट्राइल पिरिड भी अल्ला टाला ने दिखाया है, अभी मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ भाई साब, अगर आपकी एक बहन है, आप अप अब आप सुनें मुझे ना, जी सर, अब आप सुनने के ने मुझे, हाँ सुन रहे है, आप अपनी भेन के लिए अच्छा शोहर तलाश करते, एकदम तैकिक करने के बाद, तैकिक के बाद आपको पता लगता है, एक साल बाद आपकी बहन आपके पास आती है, बाई साब, वो शोहर जो अपने मेले तलाश के बिलकुल गलत आदमी, क्या हो गया, वो रोज मुझे मारता है, क्या बात है, वो शराब पी के रोज मुझे मारता है, रोज मुझे जल्म करता है, हर रोज बिना वजे मुझे मारता है, मैं उसके खिदमत करती हूँ, मैं उससे प्यार करती ह यो पिर भी रोज मुझे आगे शराब पी के मारता है आप जा आ किसे बात करेंगे भाई क्यू पूछने के साथ शादी करें और वह अगर आपकी बेहन के लिए अच्छा शोहर तलाश किया एक साल बात पता चलता है कि वह आद्मीं अच्छा नहीं है शराब ही है जेال है रोज आपकी बहन को मारता है उसके साथ गरत हरकत करता है अपने दोस्तों को लाखता है आपकी भेन के सास्थ होने के लिए तो आपको पता चलेगा तो क्या करेंगे आप पसंद करेंगे आपकी भेन इसको जहलते रहे या पसंद करेंगे भा उसको छोड़ो दूसरे से शादी करो आप क्या पसंद करेंगे हिंदू क करने तुमको पती मिला है कि वूची के बात मितितु हो जाती है। मैं आपकी बात कर रहा हूं, धर्मपर में आऊँगा, मैं आप से पूछ रहा हूं, मैं आपने अससे कहा हूं, कि आपने शोहर की आप सिपंसे कि बात करो, उसकी क्या गलती बिचारे आपकी भेंगी आप बोलेंगे बर्दाश्ट करो आपको कल कोई मानने लगेंगा रोज आप जल्म करने लगेंगा का बर्दाश्ट करेंगे आपकी भी आपको रोज मारेंगी आके बेलंसे बेलंसे रोज मारेंगी वह अच्छी माशलार्स की है रो को छोड़ो मैं आप से भाई साब बाइसाब मुस्लिल कमिटी के आउरातों से मैं से सबसक्राइं आप किसा मेरी बात ना पाकिस्तान को छोड़ो हिंधुस्तान को छोड़ो यह आप से सवाल पूछता हो जी साथ में क्या हुष्थोडो मुझे भी आपकी फिकर है जी आपको अगर आपकी बीवी रोज मारती है हां जी रोज आपको मारती है रोज जाके भार एश करती है आप क्या करेंगे मैं उनको समझाओंगा नहीं समझती है और बहुत अट्टी कट्टी है समझाएंगे तुमको दो समझाएंगे हो क्या करेंगे अगर तुम क्या बांदेंगे उनको नहीं अधिक अंदर तलाक का तो बात नहीं करेंगे अब दिखने में कैसे मुझे नजर आ रहा टेलेविशन पे आपकी बीवी अगर एक दम अट्टी-कट्टी है आप क्या उसको किले से बांदेंगे वह जापड़ आपको मारेंगी आप गिर जाएंगी फिर आप क्या करेंगे बोलो हम लोंका जो आउरत है रोज मंदिर जाती है और प्रठना करती है इस वार हमारे पती के लिए लंबी उमर चाहिए बाएसाब आपकी बीवी बहुत अच्छी है अन्हम्दुलिल्ला मैं आपकी बीवी की बातने कर रहा हूं मैं कह र करते थे जी सर एक दो परसंट हो सकते हैं लेकिन आम में नहीं और मुस्लिम में आप एक दो परसंट की बात करों क्या करते थे आप जी सर आप एक दो परसंट क्या करते थे अगर एक दो परसंट में इसी मकार बीवी निकली मकार शो और निकला तो आप क्या करेंगे एक पूछ रहा हूं अगर आपकी बीवी आपसे ऐसी हरकत करने लगी या आपका बेहनों भी आपके बेंद को रोज मारता तो आप क्या करेंगे एक पसंट होगा दो पसंट बोलते हैं कि मैं पॉइले शुद्ध मैं बंद करके रख़ूंगा अब नहीं बंद कर सकते ना वह आप से टाकत वरे बाई सब्सक्तराइब अब यह व्यक्राइब बहुत अच्छी तो क्या करते थे अइसा तो नहीं सकता है आप किसमत वाले भाई सब्सक्राइब करनेंगों के वालड़े आपको आपक gravity अगर कोpex मारता है Communist विट्राभी लाल पीला करता है शराब पीता है जुवारी है तो क्या बोलेंगे वेंग नेता नहीं होगा यह बात में ने क्या बोलेंगे अपने बेंगे बेन को बोलेंगे कि ने छोड़ दो नहीं तुम जा उसके कदमों में जाके पड़े रहो तो कदमों में ही मारता है उसको कदमों में ही तुम मर जाओ कदमों में ही मर जाओ तो क्या ये इंसानियत है नहीं ए ऐसे धर्म को मानते हैं जी अगर पती के दुवारा मारे जाते हैं तो जन्नत का हगदर हो सकते हैं यह कितर लिखा है आप ऐसी किताब में मानते हैं अगर ऐसी किताब में लेगा तो हर शोर अपने बीवी को मानने लगेंगा ना हर शोर मानने लगेंगा बोलेंगा चलो यार वो जन्नत में जाएंगी मारो नहीं तो हम तो बता रहा हूं सार कि एक दो परत्रभ हो सकते हैं आप जो बोल रहें इसी लिए जितनी नाइंसाफी आउरतों पे हो रही हिंदुस्तान में उसकी वज़े ये है उसके वज़े ये है कि हिंदु आउरतों पे जब नाइंसाफी होती है वो चुप चाप जहन करती है क्यों उसको आवाज उठाना चाहिए मुसल्मान आवरते आवाज उठाती है तो आपको दिखने में आता है जो आप बोलते हैं तलाक कितने लोग का तलाक कितने लोग का तलाक हो तो 1 पी सद ने मिलेंगा अपको मैकसीमम मैकसीमम 2 या 3 फी सद होगा लेकिन ये 2 या 3 पी सद पे जो जो जुल्म होता है हो सकता है पांज फीसिद पे जिम हो रहा थी, तीन फीसित आवर अवर्ट अवाज उढ़ारी है, हिंदू के अंदर कितना जिल्म हो रहा है, वो सेहन कर रहे है क्योंकि लोग बोलते कि है, वो जाएंगी जन्नत में, क्या सही है यह, ऐसा धरम हो सकता है, क्या सही जल्म करें, अनिये तुम्हारा शोहर तुम्हारा इश्वर, वो शराबी भी है, जोवारी भी है, तुमको मारता भी है, तुम्हारे साथ दोस्तों से भलातकार कराता है, फिर भी इश्वर, कैसा इश्वर? इश्वर एक है, तुम्हारा शोहर नहीं, शोहर इश्वर नहीं है भाई साब, उपर वाला इश्वर है, शोहर कभी इश्वर होता नहीं, हाँ शोहर की इश्वर करना चाहिए, लेकिन इश्वर करने की हद होती है, अगर हद से बाहर हो जाता है, तो इसलाम में इजाज़त है, कि वो अलग हो सकते हैं, शोहर भी अलग हो सकते हैं, आउरत भी अलग हो सकते ह अल्ला के रसूल फर्माते है कि सबसे अच्छे मुस्लिम वो जो अपने खांदान के लोगों से अच्छे है खुसूसाँ अपनी बीवियों के साथ तो कुरान में लिखा है और हदिस में भी लिखा है कि आप अपनी बीवियों की देखबाल करना चाहिए और बीवियों से कहा गया है कि आप अपने शोर की देखबाल करना चाहिए कुरान में लिखा है सुरा बकरा में सुरा नमबर 2 आयत नमबर 187 में कि आपकी बीवियां शोर का लिबास है और शोर बीवियों के लिबास है लिबास मतलब एक दूसरे को सहरा देते एक दूसरे को पोटेक करते एक दूसरे को ब्यूटिफाइ करते है ये इसलाम है इसका मतलब नहीं कि आपने शादी कर दिये तो जल्म भी करो इसलिए सबसे ज्यादा अगर आउरतों पे जल्म हो रहा है गाओं गाओं में जल्म हो रहा है लेकिन आवाद में उटकी है आप जैसे भाई अगर होईगे आउरत के पास तो आउरत कैसे नजात पाएंगी आप जैसे भाई है जो बोलेंगे कि कदम में पड़ो मर जाओ जन्नत में जाएंगे तो कौन बहन दुआ करेंगी कैसा भाई उसके पास हो कौन बहन दुआ करेंगी बोलेंगे मेरे पे जल्म हो रहा है मेरी जन्नम बन रही है और मेरा भाई बोलता है जन्नत जाएंगे कैसा ये कैसा इनसाफ है इसे लोग दुआ करेंगे यह भाई से मुझे निजात दो यह भाई से चुटकारा दो और इसलाम में जल्म करना हराम है, जल्म बरदाश करना हराम है आप अगर जालिम का साथ देंगे तो आप भी दोशी है वो जन्नत में तो जाएंगी, तुम जाएंगे नर्क में समझें भाईसाब क्या बाई साब आप नर्क में जाना चाहते हैं स्वर्ग में बाई साब सर मानता हूँ आपका बात आप स्वर्ग में जाना चाहते हैं नर्क में स्वर्ग में ही तो जाना चाहेंगा तो आप अपने बेन को नर्क बना रहे जिंदगी को और आप जाना चाहते है स्वर्ग में हाँ आप अगर और अवरत होती थी तो अगर खुदा आपको और अवरत बनाता था और आप पे जल्म होता था आप क्या करते थे हाँ वो धर्म होना चाहिए जो सारे इनसान को यक्सा मानता है और आपको तक्सीम किया एक और आपको तक्सीम किया एक कबाईल में ताकि आप एक दूसरे को पहचांड सको ना कि आप एक दूसरे से नफरत करो और सबसे बहतरी इनसान वो जो तक्वा रखता है जो अल्ला सुबानाओ ताला के कहने पर अमल करता है इसे कहते हैं तक्वा कुरान में एक इनसान दूसरे इनसान से उचा कैसे हो सकता है ना जिन्स के बुनियाद पे ना पैसे के बुनियाद पे ना रंग के बुनियाद पे, ना देश के बुनियाद पे, लेकिन तक्वे के बुनियाद पे, तक्वा मतलब God Consciousness, Righteousness, Piety, आप अच्छे इंसान बन सकते, जबी आप अच्छे इंसान होंगे, Righteous इंसान, आप खुद अपनी बेहन के लिए हक नहीं चाहते, तो आप कैसे आद्मों में मरो, क्यूंकि आपका मजब कहता है, बराबर, भाई साब, जी, आपका मजब सही कहता है, ऐसे तला करना तो सही नहीं लग रहा है, और भेन के ओपर जुल्म हो रहा है, जुल्म तो एक कम परसेंट में देखे जा रहे हैं, आपको कैसे पता है, आप तो बोलते चुप चाप रहो तो आवाद भी ने उठा रहे तो मालूम कैसा पड़ेंगा कमस कब मुसल्मान आवरते आवाद उठा रहे ना तो कि देखा गया देखा गया क्या देखा गया मैं ये पुछना चाहता हूं आप से कि अगर जुम हो रहा है आपने बोले कि उसे चुप चाप सहन करना चाहिए अगर ऐसा करे तो अक्सर आदमियों जुम करने लगेंगे मुसल्मान तो जुचेंगे ज्यादा जुम करेंगा तो मिचारे छोड़के चले जाएगी मैं पहस जाओंगा खाना मुझे पकाने पड़ेंगा फिर बना बना वो छोड़के भाग जाएगी तो हिंदू तो अच्छा भाय मारो भी कुछ भी करो एश करो रोज मारो तो भी मैं साथ रहेंगी कैसा ये मजब है हिंदूस्तान में भी गलत है शोहर बीवी को थोड़ी मार सकता है रोज शराप पी के जुआ खेल के मारेंगा तो पुलीस को पता चेलेंगे पुलीस भी अंदर कर लेंगा आपके बेनुई को आप समझ रहें भाई साब आप समझ रहें के नहीं समझ तो गया है लेकिन कबूल करना मुश्किल पड़ता है अगर आपके यह रहें तो आप दूसरी शादी करा हो ना इसलाम में दूसरी शादी करना अच्छी बात है हमारे रसूल मुहमत सल्लाव सल्लम ने पहली बीवी जब की शी वास विडोड उनके शोर मर चुके थे अब समझे ना और जितनी भी बीवियां जो हमद सल्लाव सल्लम की एक को छोड़के अकसर इधर विडोड थे या डिवोसी थे आप समझ रहें ना तो इसलाम में अच्छी बात है अगर आप डिवोसी से शादी करते हैं इसमें बुरा थोड़ी है हमारे हिंदुस्तान में एक कलंग है डिवोसी से शादी करना इसलाम में ने साबा के दोर में सहाबिया भी अच्छी थे साबा भी अच्छी थे दोनों अच्छी थे राउंड होल स्क्वेर पे किन राउंड होल अगर स्क्वेर को राउंड में डालेंगे फिटने होएंगा अगर फिटने हो रहा है तो आप पाट करो अच्छी थरीके से प्यार से मुबबत के साथ उनको खाली पीजी कोट के अंदर जाके प्यार से अलग हो जाओ आप दूसरी से शादी करो यह दूसरी शादी करेंगा यह सबसे बहतरी ने सारे इंसानों के लिए और दोनों जन्नत में भी जा सकते ना ज़रूरी क्या क्या वो शक्त इतना जुम उठा है हथ तो आपको पता है लेकिन मानना मुश्किल आपके रहा हो भाई समना जी और एक सवाल छिपा हुआ है जो थोड़ा उनका खुलासा कर देते हैं तो मैं सोच विचार के देख लेता क्या सवाल है आपका सोच विचार क्या आपको जवाब देने के बाद भी आप बोलते हैं मानते हैं लेकिन कबूल करना मुश्किल है